Hello students, आज हम 6 त्रमिति 3 के अंतरगत प्रस्नावली 15.1 का प्रस्नावल करने वाले हैं। मैं हो परमाद पड़े। स्वागत है आपका आपके अफने चनल P&P Adult classes पर। तो आईए देखते हैं प्रस्न इस प्रस्नावली का प्रस्न हल करने के पहले उम्मिद करता हूं कि आप इसका इंट्रोडक्शन वीडियो देख चुके होंगे और वीच में जो भी सूत्र का प्रयोग होने वाला है वो सूत्र आप याद कर चुके होंगे आईए देखते हैं रिक्त इस्थानों की पूर्ति कीजिये, बेलन के आधार का आकार खाली स्थान होता है, जैसे की इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया गया था, कि अगर हम एक बेलन लेते हैं, बेलन का आधार जो होता है, वो कौन से आकार का होता है, वृत होता है, तो बेलन के आधार का आ पाई-R-E-Square-H बेलन की तरिज्या वज उचाई प्रतेक 7 cm है तो बेलन का आयतन खलिस्थान होगा अब बेलन के आयतन का सूत्र तो यहाँ पर दिया गया है पाई-R-E-Square-H मान रग दीजे पाई का मान होता है 22 बटे 7 त्रीज्या 7 cm बोला गया है तो 7 का वर्ग उचाई ये भी 7 cm बोला गया है तो ये 7 एकम और ये 7 एकम कड़ गया तो ये 22 गुणे 7 गुणे 7 यानि कि 7 सत्ते 49 दोनों का गुणा कर दीजिए 9 दोनी 18 का 8 हासिल 1 9 दोनी 18 और 1 19 चार दोनी 8 चार दोनी 8 ये 8 9 आट 17 का साथ हासिल 1 8 और 1 9 और 9 और हासिल के साथ 10 कितना आया 1078 तो यहाँ पर आजाएगा 1078 cm3 अब यहाँ पर ध्यान देना आयतन बोला गया है इसलिए यहाँ पर क्या होगा cm3 अगर ऐसा नहीं लिखेंगे तो 1078 गन cm आपको लिखना पड़ेगा तो ये आपका रिक्तियस्थान की पूर्तिक चरों कम्प्लिट हो गया दूसरा कोश् आधार का छेत्रफल 1386 cm वर्ग है बेलन का आधार यानि की वरित होता है तो वरित का छेत्रफल हमको इतना दे दिया गया है यदि उसकी उचाई 15 cm हो तो उसका आयतन कितना होगा तो देखते हैं अगर हम एक बेलन ले रहे हैं या ऐसा बेलन हो गया तो यह जो बेलन का आधार होता है यह वला यह कैसा है ब्रित है और इसका छेत्रफल कितना हमको दे दिया गया है 1386 cm वर्ग है तो यहाँ पर हम लिखेंगे माना बेलन के आधार कि त्रिज्या आर वह उचाई है हम त्रिज्या को आर माल लिए उचाई को एच माल लिए उचाई एच कितना दिया गया है यह दे दिया गया है हमको 15 cm तथा आधार जो कि कैसा आकरिती होता है ब्रित होता है आधार का छेत्रफल भी दिया गया है यह कितना दिया गया है हमको 1386 cm वर्ग तो यह ब्रित का आधार जो बेलन का जो आधार होता है जो ब्रित के आकरिती का होता है उसके छेत्रफल का सूत्र क्या होगा पाई आर स्क्वेर बराबर 1386 मान रखिए पाई का हो जाएगा 22 बटे 7 गुनित आर का वर्ग बराबर 1386 अब यहाँ पर देखिए आर स्क्वेर के साथ में 22 बटे 7 का गुना है यह भी बोल सकते हैं आर स्क्वेर के साथ 22 का गुना और 7 का भाग है तो 7 उधर जाके गुना हो जाएगा आर स्क्वेर बराबर 1386 गुनित 7 और बटे यह 22 जो है नीचे आ जाएगा अब यहाँ पर कटात देखते हैं 2 ग्यारा म 22 और यह हो जाएगा 2 छेक का 12 एक बचा 18 बनेगा दो निया 18 फिर यह 6 बचा 2 तिया 6 फिर 11 से देखते हैं 11 एकम 11 ग्यारा छेक का 6 साथ तीन बचा 35 हो जाएगा 11 तिया 35 अब यहाँ पर जो है आर वर्ग बराबर यह 63 गुणित 7 अगर हम चाहें तो यह square को हटा देंगे तो इधर क्या बन जाएगा रूट बनेगा और हमको पता है आर बराबर इसको हम लिख सकते हैं 9 गुणित 7 तो इसमें अगर हम आगे बढ़ाएं आर बराबर 9 का वर्गमूल कितना निकलेगा यह 7 और 7 का पियर बन जाए तो यह क्या निकलेगा 7 तो आर बराबर कितना हुआ 3 सत्य 21 सेंटी मीटर याने कि तरीज्या हमको कितना मिल गया 21 सेंटी मीटर उचाई कितना है 15 सेंटी मीटर अब ये दोनों का उपियूग करके हम क्या ज्याद कर लेंगे बेलन का आयतन यहाँ पर मैं मीटा रहा हूँ इसको तो अब लिख देंगे बेलन का आयतन क्या होता है सूत्र इसका पाई आर स्क्वेर एच पाई 22 बटे साथ आर कितना अभी हमको मिला है 21 और इसका हो जाएगा वर्ग एच कीतना 15 ठीक है यह हो जाएगा आपका 22 बटे साथ गुनित 21 का वर्ग है तो दो बार लिखेंगे 21 गुनित 21 बटे एक कर देता हूँ ताकि confusion न रहे गुनित 15 बटे एक कटेगा तो कटा दो साथ एकम साथ और यह हो जाएगा साथ तिया 21 ठीक अब यहाँ पर जो है गुना बस करना है आपको तो यह 22 गुनित 3 तो 22 तिया हो जाएगा 66 गुनित 21 गुनित 15 गुना कर दीजे बागी जो है आजाएगा तो यहाँ लिख देते हैं 66 गुनित 21 एक चेक का 6, एक चेक का 6, दो चेक का 12 का 2 हासिल 1, दो चेक का 12 और एक 13, ये 6, 6, 2, 8, ये 3 और ये 1, गुणित फिर कितना? 15, 35 का 30 का सुन्य हासिल 3, 5, 8, 4, 3, 43 का 3 हासिल 4, 5, 3, 15, 4, 19 का 9 हासिल 1, 5 एक चेक का 5 और एक 6, ये 6, 8, 3, 1, 0, 9, 9, 8, 17, 6, 3, 9, 10 का सुन्य हासिल 1 और ये 2, तो ये कितना हो गया? 20,790, चूकि आयतन है तो यहां लिखेंगे घन और सेंटिमीटर में दिया है तो यहां लिख देंगे सेंटिमीटर और ये हो जाएगा आपका आंसर तो आप यहाँ पर 20,790 घन सेंटीमीटर लिखोगे तब भी सही है या 20,790 सेंटीमीटर क्यूब यानि कि घात 3 लिखोगे तब भी जो है सही है तो यह आपका दूसरा भी कम्प्लीट होता है अब तीसरा प्रस्न बेखते हैं तीसरा प्रस्न में क्या दिया गया है बेलन का आयतन ग्याद कीजिए जिसकी माप निमनलिखित है या जिसका माप निमनांकित है तो यह तीसरा में तीन प्रस्न दिया गया है तो पहला हम देखते हैं त्रिज्या अगर 12 सेंटीमीटर है और उचाई जो है 14 सेंटीमीटर है तो हम आयतन ग्याद करेंगे तो मालना बेलन के आधार की तरिच्या R वह उचाई H है तो हम लिख देंगे R बराबर 12 सेंटीमीटर और उचाई H बराबर कितना? 14 सेंटीमीटर सीधा सीधा हम सूत्र में मान लखेंगे यहां लिखेंगे बेलन का आयतन यह होगा पाई R स्क्वियार H पाई का 22 बटे साथ R की जगह में 12 का वर्ग और H की जगह में कितना? 14 जितना कटता है कटा दो साथ एकम साथ, साथ दुनी 14 तो यह हो जाएगा आपका 22 गुनित 2 को पहले ले आता हूं और इसका 12 का वर्ग है तो 12 गुनित 12 22 दुनी 44 यह दुनों का गुना कर दिये 44 बारा गुनित 12, बारा बारम 144 तो 144 को हम 44 से गुना कर देते हैं 44 16 का 6 हासिल 1 44 16 का 7 हासिल 1 4 एकम 4 और एक 5 फिर 4 से गुना करेंगे तो 6, 7, 5 यह आपका 6, 6 और 7 13 का 3 हासिल 1 75 12 एक 13 का 3 हासिल 1 और यह 5 और एक 6 कितना आ गया 6,336 गहन सेंटी मीटर और यह जो है आपका बेलन का क्या आजाता है आयतन आ जाता है तीसरा कहीं दूसरा देखते हैं अगर तरिज्या 2.8 सेंटी मीटर और उचाई जो है 5 सेंटी मीटर दिया है तब हम क्या करें तो माना बेलन के आधार के तरिज्या R और उचाई H है तो तरिज्या R बराबर हम लिग देते हैं 2.8 सेंटी मीटर और उचाई H बराबर लिग देते हैं पाँच सेंटी मीटर तो हमको यहाँ पर मिलेगा बेलन का आयतन एक बात बता दूँ आपको कि जितने भी प्रस्न बन रहा है सेम मेथद है लेकिन केलकुलेशन में आप गलती मत करना और वही चीज जो है आपको सीखना है इसलिए जो है आपको पूरे कोश्चन को अटेंड क करना है आर का मान कितना दो दस्मलव आठ का वर्ग गूलीट एच कितना पांच अब इसके पहले वाले में जैसे बारा का वर्ग आया था तो बारा गूनित बारा का दी है बारा बारम एक Kas वालन लेकिन यहाँ पर जिए कर आपको सुत्र है आप पासान इसे कर सकते हैं तो यहां पर फिर mistake करने का chance बढ़ जाता है 22 गुए 7 इसको हम लिखेंगे 2.8 गुणित 2.8 और गुणित में 5 तो यहां क्या करेंगे देखो यह दसमलो को हटाना है तो उसके लिए बटे में हम क्या लिखते हैं एक और दसमलो के बाद एक अंक है तो य यह आपका दसमलो हट जाता है क्या बन जाता है 28 बटे 10 सेम यहां पर भी वनेगा 10 करेंगे तो यह जो है हट जाएगा तो यह आपका 22 बटे 7 गुणित 28 बटे 10 गुणित 28 बटे 10 गुणित 5 हो गया अब यहां क्या करें हम 7 इकमसाग और 7 चौंग 28 हम चाहें तो इसको भी क कटा सकते हैं लेकिन कटाना ने क्योंकि बार में फिर दसमलों में आएगा भाग देने में दिक्कत होगा इससे अच्छा कि आप अंसंस का गुणा कर दो 22 गुणित 4 गुणित 28 गुणित 5 और पूरे का बटे 10 गुणित 10 याने की क्या हो जाएगा 100 जब इससे इसको भाग दे पांच अठे 40 का सुन्य हासिल 4 और 5 दोनी 10 और 4 चौगगा फिक है ये दोनों का गुणा किये तो 140 आया इन दोनों का गुणा करेंगे तो आएगा 88 अब पूरे का गुणा कर दो 8 सुन्यम 8 चौग 32 का दो हासिल 3 आट एकम 8 और 3 ग्यारा ठीक है ना 8 चौग 32 का दो हासिल 3 आट एकम 8 तीन ग्यारा ठीक फिर 8 से गुणा करोगे तो वही आने वाला है तो ये 0,2,3,2,1 कितना आया भई 12,320 बटे कितना 100 यही बोल रहा था कि अब यहाँ पे दो जीरो है है दो इस्थानी धर किसक जाएगा मतलब कितना हो जाएगा यह 123.2 सुन्य गहन सेंटी मीटर और यह जो है आपका आंसर बन जाता है तो यही केलकुलेसन में थोड़ा न थोड़ा आगे पीछे होता है उसी के लिए जो है आपको सभी कोश्यन को अटेंड करना चीए ताकि आपको जहेए कोई प्रॉबलम ना हो ठीक है अब इसके बाद हम चलते हैं इसके तीसरा परस्न में तो तीसरा में क्या हैती सरा परस्न एक बार पढ़ लेते हैं तीसरा में हमको दिया गया है ब्यास 20 मीटर ठीक है ब्याज दिया गया है 20 मीटर और उचाई दिया है 21 मीटर तो यहाँ पर हमको पता है कि अगर हम किसी भी ब्रीट की तरिजिया हम लिए है R और इसमें हम दो का गुणा कर दें तो हमको क्या मिल जाता है ब्याज मिल जाता है तो यहाँ पे माना बेलन के आधार के तरिज्या R हुआ उचाई H है तो मैं डाइरेक्ट लिखता हूँ यहाँ पर ब्यास 2R करके लिख देता हूँ ठीक है तो ब्यास 2R इक्वल कितना हो जाएगा 20 तो यहाँ पे R का कितना आ जाएगा 20 बटे 2 यानि कि R बराबर आएगा आपका 10 मीटर ठीक है और उचाई कितना H है तो H का मान तो डाइरेक्ट हमको दिया गया है 21 मीटर अब इसके बाद जहें आप सूत्र में मान रख दीजिए बेलन का आयतन क्या हो जाएगा बेलन का आयतन पाई R स्क्वेर H पाई का 22 बटे 7 आर की जगह में अब कितना लिखना है 10 का वर्ग और H के जगह कितना 21 आसानी से बनेगा 7 एकम 7 और यह हो जाएगा 7 तिया 21 तो यह हो गया 22 गुनित 10 का वर्ग करोगे 10 गुनित 10 यानि कि 10 दहाम 100 गुनित कितना 3 अगर हम 22 का गुना 3 से करें तो 22 तिया 66 गुनित 100 अब इससे गुना करोगे तो एक चेका एक चेका और यहाँ पे दो 0 तो यह हो गया 6600 गन मीटर और यह हो गया आपका बिलन का आयतन इस प्रकास से प्रस्न पीन भी कम्प्लीट हो गया तो आज जो है हमने प्रस्ना वाली 15 दसमलों एक में पहला दूसरा और तीसरा कोश्चन कवर किया है तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में